chionti और tidda की एक दिलचस्प कहानी। aik chionti थी, वो कहीं जा रही थी। रास्ते में एक tidda मिला। tidda कहने लगा, chionti बहन ज़रा रुक जाओ। chionti रुक गई। पूछने लगी, क्या बात है? tidde ने कहा, मीठी मीठी हवा चल रही है, आओ बाग में खेलें। chionti ने कहा, मैं कैसे खेलूं, मुझे दाने इकट्ठे करने हैं। जब बरसात आएगी तो छोटी छोटी चींटियाँ क्या खाएंगी? मुझे घर भी ठीक करना है, बरसात के पानी से घर टूट सकता है। tidde ने कहा, हम तो खेलते ही हैं जी। एक दिन बादल आ गए, बारिश खूब होने लगी। tidda भीगता हुआ chionti का दरवाज़ा खटखटाने लगा। chionti बहन, मुझे अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दो, मैं बुरी तरह भीग गया हूँ। जब तक बारिश रहेगी इस वक्त तक यहीं रहूँगा, फिर चला जाऊँगा। chionti बोली, भाई tidde, तुमने सारा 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 साल काम नहीं किया, तुमने अपना घर नहीं बनाया, मुश्किल वक्त के लिए कुछ अनाज भी जमा करके नहीं रखा। जाओ, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकती। जो सुस्ती करेगा उसकी यही सज़ा है। tidda गिड़गिड़ाया, chionti बहन कोई मदद कर दो। chionti ने tidde को चावल के कुछ दाने दिए और कहा, ये लो और खा लो, लेकिन मेरे घर में तुम्हारे लिए कोई जगह नहीं है। tidda रोता हुआ वापस चला गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सबक मिलता है कि हमें आने वाली मुश्किलात के लिए ख़ुद को तैयार रखना चाहिए, ताकि हम मुश्किलात पर आसानी से काबू पा सकें।